नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आप सभी को एनसीईआरटी बुक क्लास इलेवेंथ जीव विज्ञान चैप्टर सोलह, पाचन एवं अवशोषण पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। प्रश्न नंबर एक, निम्न में से सही उत्तर छांटे। क, आमाशय रेस में होता है। ए, पेप्सिन, लाइपेन, लाइपेज और रेनिन। बी, ट्रिप्सिन, लाइपेज और रेनिन। सी, ट्रिप्सिन, पेप्सिन और lipase. D, trypsin, pepsin pepsin और रेनिन। ख, सकर्स एटेरिक एंटेरिकस नाम दिया गया है। ए, क्षुद्रांत और बड़ी आंत में आंत की संधि स्थल के लिए। बी, आंतरिक रस के लिए। सी, आहार नाल में सूजन के लिए। डी, परिशेषिका के लिए। उत्तर क, ए, बी, ख। प्रश्न नंबर दो, स्तंभ का स्तंभ से मिलान कीजिए। स्तंभ फर्स्ट, स्तंभ सेकंड। ए, बिलीरुबिन व बिलीवर्डिन। बी, मंड स्टार्च का जल अपघटन। ई, वसा का पाचन। डी, लार ग्रंथि। फर्स्ट पेरोडीन, सेकंड पित्त, थर्ड लाइपेज, फोर्थ एमाइलेज। उत्तर A second, B fourth, C third, D first. प्रश्न नंबर तीन, सापेक्ष में उत्तर दें। क, अंकुर आठ छोटी आंत में होते हैं, आमाशय में क्यों नहीं? उत्तर, क्योंकि अंकुरों में रक्त कोशिकाएं होती हैं तथा एक बड़ी लसिका वाहिनी लैक्टियल होती है। अवशोषण की क्रिया आंत में भी क्रिया आंत में ही होती है। ख, पेप्सिनोजन अपने सक्रिय रूप में कैसे परिवर्तित होता है? उत्तर, पेप्सिनोजन एक प्रोएंजाइम है जो एच सी एल के साथ क्रिया करके सक्रिय पे, पेप्सी पेप्सिन में परिवर्तित होता है। ग, आहार नाल की दीवार के मूल स्तर क्या हैं? उत्तर, आहार नाल की भित्ति में निम्न स्तर होते हैं। ए सीरोसा, बी मस्कुले मस्कुलेरिस, सी सब म्यूकोसा, डी म्यूकोसा। घ वसा के पाचन में पित्त कैसे मदद करता है? उत्तर, पित्त वसा को इमल्सीकरण कर देता है। यह लाइपेज को सक्रिय करता है जो वसा का पाचन पित्त की सहायता से करता है। वसा डाई डाई तथा मोनोग्लिसराइड में टूटता है। प्रश्न नंबर चार, प्रोटीन के पाचन में अग्नाशयी रस की भूमिका स्पष्ट कीजिए। उत्तर नंबर एक, प्रोटीन की पाचन में अग्नाशयी रस की भूमिका। अग्न्याशयी रस यह क्षारीय होता है। इसमें लगभग अट्ठानवे प्रतिशत पानी, शेष लवण तथा अनेक प्रकार के एंजाइम्स पाए जाते हैं। इसका पीएच मान पचहत्तर तिरासी होता है। इसे पूर्ण पाचक रूप कहते हैं क्योंकि इसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा तथा प्रोटीन को पचाने वाले एंजाइम्स पाए जाते हैं। प्रोटीन पाचक एंजाइम्स निम्नलिखित होते हैं। नंबर दो, टिप्सिन ट्रिप्सिन तथा काइमोट्रिप्सिन। यह निष्क्रिय ट्रिप्सिनोजन तथा काइमोट्रिप्सिनोजन के रूप में स्वतः होते हैं। यह अंतीय रस एवं एटेको एटेरोकाइनेज एंजाइम्स के कारण सक्रिय अवस्था में बदल जाते हैं। यह प्रोटीन का पाचन करके मध्य मध्य क्रम की प्रोटीन्स तथा एमिनो अम्ल बनाते हैं। एटेकोकाइनेज, टेप्सिनोजन, ट्रिप्सिनोजन, हेटेरोकाइनेन, काइनेज, ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिनोजन, आंत्रीय रस, chymotrypsin, protein, trypsin, peptones plus polypeptides polypeptides, chymotrypsin, carbo carboxypeptidase, amino अम्ल। प्रश्न नंबर पाँच, आमाशय में प्रोटीन के पाचन की क्रिया का वर्णन कीजिए। उत्तर, आमाशय में प्रोटीन का पाचन आमाशय की जठर ग्रंथियों से जठर रस स्रावित होता है। यह अम्लीय पीएच जीरो दशमलव नौ तीन दशमलव पाँच होता है। इसमें निन्यानवे परसेंट जल, जीरो दशमलव पाँच परसेंट एच सी एल तथा शेष एंजाइम्स होते हैं। इसमें प्रोपेसिन, पोरेनिन तथा गैस्ट्रिक लाइपेज एंजाइम्स होते हैं। प्रोपेप्सिन तथा प्रोरेनिन एंजाइम्स एच सी एल की उपस्थिति में सक्रिय पेप्सिन तथा रेनिन में बदल जाते हैं। यह प्रोटीन तथा केसीन दूध प्रोटीन का पाचन करते हैं। Protein, pepsin pepsin H C L peptones plus polypeptide. Casein rennin H C L plus C A peptones plus polypeptides. प्रश्न नंबर छः, मनुष्य का दंत सूत्र बताइए। उत्तर, इक्कीस तेईस बटा इक्कीस तेईस गुणे दो। प्रश्न नंबर सात, पित्त रस में कोई पाचक एंजाइम्स नहीं होते, फिर भी यह पाचन के लिए महत्वपूर्ण है, क्यों? उत्तर, पित्त पित्त का स्रावण यकृत से होता है, इसमें कोई एंजाइम्स नहीं होता। इसमें अकार्बनिक तथा कार्बनिक लवण, पित्त वर्णक, कोलेस्टेरॉल, लेसिथिन आदि होते हैं। नंबर एक, यह आमाशय से आई अम्लीय लुगदी को पतली क्षारीय काइल में बदलता है, जिससे अग्नाशयी एंजाइम्स भोजन का पाचन कर सकें। नंबर दो, यह वसा का इमल्सीकरण करता है। इमल्सीकृत वसा का लाइपेज एंजाइम्स द्वारा सुगमता से पाचन हो जाता है। नंबर तीन, कार्बनिक लवण वसा के पाचन में सहायता करते हैं। नंबर चार, हानिकारक जीवाणु को नष्ट करके भोजन को सड़ने से बचाता है। प्रश्न नंबर आठ, पाचन में काइमोट्रिप्सिन की भूमिका वर्णित करें। जिस ग्रंथि से यह स्रावित होता है, इसी श्रेणी के दो अन्य एंजाइम्स कौन से हैं? उत्तर, काइमोट्रिप्सिन अग्नाशय को स्रावित प्रोटीन पाचक एंजाइम से यह निष्क्रिय निष्क्रिय अवस्था काइ काइमोट्रिप्सिनोजन के रूप में स्रावित होता है। यह आंत्रीय रस में उपस्थित एंटो एंटेरोकाइनेज एंजाइम्स की उपस्थिति में सक्रिय काइमोट्रिप्सिन में बदलता है। यह प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड तथा पेप्टोन में बदलता है। Protein chymotrypsin polypeptide plus peptone अग्नाशय से स्रावित अन्य प्रोटीन पाचक एंजाइम्स निम्नलिखित है। नंबर एक, टिप ट्रिप्सिनोजन। नंबर दो, कार्बोक्सिल पेप्टिडेज। प्रश्न नंबर नौ, पॉलीसेकेराइड तथा डाइसेकेराइड का पाचन कैसे होता है? उत्तर, पॉली तथा डाइसेकेराइड का पाचन कार्बोहाइड्रेट्स का पाचन मुख्य मुख्य गुहा से ही प्रारंभ हो जाता है। भोजन के भोजन में लार मिलती है। लार का पीएच मान छः दशमलव आठ होता है। यह भोजन को चिकना तथा निगले निगलने योग्य बनाती है। लार में टायलिन एंजाइम्स होता है। यह स्टार्च पॉलीसेकेराइड को डाइसेकेराइड मल्टीस में बदलता है। स्टार्च टायलिन पीएच छः दशमलव आठ मल्टोल मल्टोस आमाशय में कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं होता। अग्नाशय रस में एमाइलेज एंजाइम्स होता है। यह स्टार्च या पॉलीसेकेराइड्स को डाइसेकेराइड्स में बदलता है। स्टार्च पॉलीसेकेराइड्स प्लस जल एमाइलेज बटा पीएच सात दशमलव पाँच, आठ दशमलव तीन डाइसेकेराइड। क्षुद्रांत छोटी आंत में आंत्रीय रस में पाए जाने वाले कार्बोहाइड्रेट पाचक एंजाइम्स के निम्नलिखित प्रकार: maltose, maltase, glucose plus glucose, lactose, lactase, glucose plus galactose, sucrose, sucrase, sucrose, glucose plus fructose. इसके पाचन में सहायक होते हैं मल्टोज, लैक्टोज तथा सुक्रोज डाइसेकेराइड सैकराइड्स हैं। प्रश्न नंबर दस, यदि आमाशय में एच सी एल का स्राव नहीं होगा तो क्या होगा? उत्तर, यदि आमाशय में एच सी एल का स्राव नहीं होगा तो पेप्सिनोजन सक्रिय पेप्सिन में परिवर्तित नहीं होगा और पेप्सिन को कार्य करने के लिए अम्लीय माध्यम नहीं मिलेगा। एच सी एल भोज्य पदार्थ के रेशेदार पदार्थों को लगाता है, वह जीवाणु आदि को भी मारता है। प्रश्न नंबर ग्यारह, आपके द्वारा खाए गए मक्खन का पाचन और उसका शरीर में अवशोषण कैसे होता है, विस्तार से वर्णन करें। उत्तर, मक्खन वसा है और इसका पाचन ड्यूडेनम में पित्तरस की सहायता से होता है। वसा अम्ल तथा ग्लिसरॉल अघुलनशील होते हैं, अतः रक्त में अवशोषित नहीं किए जा सकते हैं। यह आंत्रीय म्यूकोसा में छोटी ग्लू गुलिकाओं के रूप में जाते हैं। उसके पश्चात उन पर प्रोटीन कवच चढ़ जाता है और इन गुलिकाओं को काइलोमाइक्रोन्स कहते हैं। इनका संवहन रसांकुर में उपस्थित लिम्फ लिम्फ वाहिका में होता है। लिम्फ वाहिकाओं से यह रक्त द्वारा अवशोषित हो जाता है। प्रश्न नंबर बारह, आहार नाल के विभिन्न भागों में प्रोटीन के पाचन के मुख्य चरणों का विस्तार से वर्णन करिए। उत्तर, सर्वप्रथम प्रोटीन का पाचन आमाशय में हो प्रोटियोलिटिक विकरों के द्वारा होता है। नंबर एक, पेप्सिन आमाशय द्वारा स्रावित। नंबर दो, ट्रिप्सिन अग्नाशय द्वारा स्रावित। नंबर एक, आमाशय में प्रोटीन का पाचन पेप्सिन अम्लीय माध्यम पीएच एक दशमलव आठ में सक्रिय होता है। रेनिन केवल छोटे बच्चों में आमाशय में दूध से प्रोटीन को पचाने के लिए मिलता है। नंबर दो, दात्र में प्रोटीन का पाचन अग्नाशय रस में ट्रिप्सिनोजन मिलता है जो एंटेरोकाइनेज के द्वारा सक्रिय ट्रिप्सिन में परिवर्तित होता है। प्रोटीन ट्रिप्सिन काइमोपेप्सिन अमीनो अम्ल, डाइपेप्टाइड डाइपेप्टाइड्स अमीनो अम्ल। ट्रिप्सिन क्षारीय माध्यम में सक्रिय होता है। प्रश्न नंबर तेरह, गर्तदंती तथा दीवारदंती दंती शब्दों की व्याख्या करें। उत्तर, जबड़े में गड्ढे में धसे दांत को गर्तदंती कहते हैं। द्विवारदंती का अर्थ है दांत को दो बार आना। प्रथम दांत स्थायी होते हैं, उन्हें क्षीर दंत भी कहते हैं, जो चौदह वर्ष की अवस्था तक टूट जाते हैं। इसके स्थान पर दू, दूसरी बार स्थायी दांत आते हैं। प्रश्न नंबर चौदह, विभिन्न प्रकार के दांतों के नाम और एक वयस्क मनुष्य में दांतों की संख्या बताइए। उत्तर, वयस्क मनुष्य में बत्तीस दांत होते हैं। यह चार प्रकार के होते हैं। नंबर एक, कुतक, इनकी संख्या दो होती है। नंबर दो, रदक रदनक, इनकी संख्या एक होती है। नंबर तीन, ग्रह चवड़क, इनकी संख्या दो होती है। नंबर चार, चवड़क, इनकी संख्या तीन होती है। इस प्रकार एक जबड़े में सोलह दांत होते हैं और इस प्रकार मुख में बत्तीस दांत होते हैं। इक्कीस तेईस बटा इक्कीस तेईस गुणे दो बराबर आठ बटा आठ गुणे दो बराबर बत्तीस। प्रश्न नंबर पंद्रह, यक्रिय के क्या कार्य हैं? उत्तर, यक्रिय के कार्य, यक्रिय के प्रमुख कार्य निम्नलिखित हैं। नंबर एक, यक्रिय से पित्त रस स्रावित होता है। इसमें अकार्बनिक तथा कार्बनिक लवण जैसे sodium chloride, sodium carb sodium bicarbonate, sodium glycocholate, sodium taurocholate आदि पाए जाते हैं। यह कोलेस्ट्रॉल को घुलनशील बनाए रखते हैं। नंबर दो, पित्तरस में हीमोग्लोबिन के विखंडन से बने पित्त वर्णक पाए जाते हैं, जैसे बिलीरुबिन तथा बिलीवर्डिन। यकृत कोशिकाएं रुधिर में जब बिलीरुबिन को ग्रहण नहीं कर पाती तो यह शरीर में एकत्र होने लगता है, इससे पीलिया रोग हो जाता है। नंबर तीन, पित्तरस अंत्य क्रमाकुचन गतियों को बढ़ाता है ताकि पाचक रस काइम में भली प्रकार मिल जाए। नंबर चार, पित्तरस काइम में अम्लीय प्रभाव को समाप्त करके काइम को क्षारीय बनाता है, जिससे अग्नाशय तथा अंत्रीय रसों की भोजन पर प्रक्रिया हो सके। नंबर पाँच, पित्त लवण काइम काइम के हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट करके काइम को सड़ने से बचाते हैं। नंबर छः, पित्तरस के कार्बनिक लवण वसाओं के धरातल तनाव को कम करके इन्हें सूक्ष्म बिंदुओं को बिंदुओं में तोड़ देते हैं। यह जल के साथ मिलकर इमल्सन या पायस बना लेते हैं। इस क्रिया को इमल्सीकरण कहते हैं। नंबर सात, पित्त लवणों के लवणों के कारण वसा पाचन एंजाइम सक्रिय होते हैं। नंबर आठ, वसा में घुलनशील विटामिनों ए, डी, ई एवं के के अवशोषण के लिए पित्त लवण आवश्यक होते हैं। नंबर नौ, पित्त के द्वारा विषाक्त पदार्थ, अनावश्यक कोलेस्टेरॉल आदि का परित्याग किया जाता है। नंबर दस, यकृत में विषैले पदार्थों का विसरण होता है। नंबर ग्यारह, यकृत में मृत लाल रुधिराणु का विघटन होता है। नंबर बारह, यकृत अमोनिया को यूरिया में बदलता है। नंबर तेरह, यकृत कोशिकाएं हेपेरिन का स्रावण करती हैं। यह रक्त वाहिनियों में रक्त का थक थक्का बनने से रोकता है। नंबर चौदह, यकृत में प्लाज्मा प्रोटीन जैसे एल्बुमिन, ग्लोबुलिन, प्रोथ्रोम्बिन, फाइब्रिनोजन आदि का संश्लेषण होता है। फाइब्रिनोजन रक्त का थक्का बनने में सहायक होता है। नंबर पंद्रह, यकृत आवश्यकता से अधिक ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदल सके संचित करता है। नंबर सोलह, आवश्यकता पड़ने पर यकृत प्रोटीन व वसा से ग्लूकोज का निर्माण करता है। नंबर सत्रह, यकृत कोशिकाएं विटामिन ए, डी, लोह, तांबा आदि का संचयन करती है। अठारह, यकृत की कुफर कोशिकाएं जीवाणु तथा हानिकारक पदार्थों का भरण करके शरीर की सुरक्षा करती हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.